मेरा प्रयास है कि मैं आपको अतिपरवलय के बारे में समझा सकूँ, हाइपरबोला के बारे में। सभी शंकु परिच्छेदों में संभवतः यही है जो लोगों को उलझा देता है, क्योंकि वृत्त एवं दीर्घवृत्त के समान इसका रेखाचित्र खींचना उतना सरल नहीं होता। आपको कुछ अधिक बीजगणित करना पड़ता है, परंतु इस वीडियो के माध्यम से ये सरल लगने लगेगा और आप देखेंगे कि अन्य शंकु परिच्छेदों की तुलना में अतिपरवलय कहीं अधिक रुचिकर है। तो ये बस एक समीक्षा है, मैं आपको विभिन्न शंकु परिच्छेदों के सूत्रों एवं मानक रूपों में समानताओं को दिखाना चाहता हूँ। एक वृत्त लेते हैं जिसका केंद्र शून्य है। इसका समीकरण है x का वर्ग जमा y का वर्ग बराबर है r के वर्ग के। अब मैं इसे दूसरे रूप में लिखूँगा क्योंकि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यह वास्तव में दीर्घवृत्त की प्रामाणिक समीकरण के समरूप है। यदि हम इसके दोनों पक्षों को r वर्ग से भाग करें तो यह होगा x का वर्ग बटा r का वर्ग जमा y का वर्ग बटा r का वर्ग, और ये बराबर है एक। तो ये एक वृत्त है, सर्कल। और एक बार पुनः दोहराएँ, एक वृत्त जिसके सभी बिंदु केंद्र से समान दूरी पर स्थित होते हैं, और यहाँ पर आप कह सकते हैं कि x अक्ष और y अक्ष पर वृत्त के बिंदु समान दूरी पर हैं, इनमें कोई अंतर नहीं है क्योंकि ये केंद्र से समान दूरी पर हैं। तो ये हुई वृत्त की बात, और दीर्घवृत्त में भी लगभग ऐसा ही है, परंतु ये दो संख्याएँ भिन्न-भिन्न हो सकती हैं क्योंकि केंद्र से बिंदुओं की दूरी अलग-अलग हो सकती है। तो ये होता है x का वर्ग बटा a का वर्ग जमा y का वर्ग बटा b का वर्ग बराबर एक। तो ये है दीर्घवृत्त। अभी हम परवलय को छोड़ देते हैं, परवलय है तो रुचिकर और इसका अल्प ज्ञान भी हमें प्राप्त है, इसलिए हम इसे भविष्य में विस्तार पूर्वक देखेंगे, परंतु अभी अतिपरवलय इस सूत्र के बहुत पास है। अतिपरवलय को हम दो तरह से लिख सकते हैं, मैं यहाँ दोनों तरह से लिखूँगा। इसे हम लिख सकते हैं x का वर्ग बटा a का वर्ग घटा y का वर्ग बटा b का वर्ग बराबर एक। आप ये देखिए कि इन दोनों समीकरणों में केवल एक ही भिन्नता है कि यहाँ जमा y वर्ग के स्थान पर लिखा है घटा y का वर्ग, तो ये होगा एक अतिपरवलय, और दूसरा होगा यदि ऋणात्मक चिन्ह यहाँ आ जाए। यदि ये होता y वर्ग बटा b वर्ग घटा x वर्ग बटा a वर्ग बराबर एक। यहाँ ऋण चिन्ह x वर्ग पद से पहले लगा है, y वर्ग से पहले नहीं। अब मैं इन दोनों में से किसी एक दीर्घवृत्त का आलेख खींचने का प्रयास करूँगा। हो सकता है हम दोनों का खींचें, बहुत सी पाठ्य पुस्तकों और इंटरनेट में ढूंढें तो आपको इसके सूत्र मिल सकते हैं, परंतु वो सब मुझे नहीं भाता क्योंकि एक तो मैं उन्हें भूल जाता हूं और परीक्षा के बाद तो आप भुला ही देते हैं। आप इन्हें याद करके परीक्षा में सब शीघ्रता से हल कर लेते हैं, परंतु बाद में भूल जाते हैं। दूसरे, आप इनसे भ्रमित भी हो जाते हैं क्योंकि कभी तो यह हमेशा x बटा ए और y बटा बी का प्रयोग होता है और कभी धनात्मक पद बटा ए और ऋणात्मक पद बटा बी का प्रयोग करते हैं। तो यदि आप इसे कंठस्थ करें ए बटा बी, तो ये अनंत स्पर्शी रेखा के समान होगा। ए तथा बी के प्रयोग में त्रुटि हो सकती है। यहाँ मैं ये चाहता हूँ कि आप इसे स्वयं सिद्ध करें, हम अभी यही करेंगे। तो ये दोनों अतिपरवलय हैं, तो अपनी विधि के अनुसार अतिपरवलय के लिए मैं सबसे पहले y को हल करता हूँ। तो यदि मैं यहाँ दोनों पक्षों में से x का वर्ग बटा a का वर्ग घटा दूँ, मैं यहाँ रंग बदलता हूँ, तो मुझे मिलेगा ऋणात्मक y वर्ग बटा b का वर्ग। ये तो ऐसा ही रहेगा, बराबर एक घटा x का वर्ग बटा a का वर्ग। अब मैं इस ऋण चिन्ह को यहाँ से हटाना चाहता हूँ और इस b के वर्ग को भी, तो हम समीकरण के दोनों पक्षों को ऋणात्मक b वर्ग से गुणा करेंगे। यदि आप बाएँ पक्ष को गुणा करें ऋण b वर्ग से, तो ऋण का चिन्ह और b वर्ग हट जाएगा और आपके पास बचेगा y का वर्ग बराबर है ऋणात्मक b का वर्ग और फिर घटा b का वर्ग गुणा a जमा हो जाएगा जमा b का वर्ग बटा a का वर्ग x का वर्ग, लगभग हो गया। और फिर हो जाएगा y बराबर है, मैं किसी प्रयोजन से लिख रहा हूँ, जमा घटा वर्गमूल, क्योंकि वर्गमूल ऋणात्मक भी हो सकता है और धनात्मक भी। तो यहाँ इस धनात्मक पद को पहले लिख लेते हैं, b का वर्ग b का वर्ग बटा a का वर्ग गुणा x का वर्ग घटा b का वर्ग। ये देखने में बहुत सरल नहीं लग रहा, अभी हम इसे हल करेंगे। ये तो वास्तव में कुछ जटिल लग रहा है, परंतु ध्यान रहे हम ये सब अतिपरवलय के अनंत स्पर्शी जानने का प्रयास कर रहे हैं। आइए देखते हैं कि इसका हल कैसे होगा। मैं इसे यहाँ करता हूँ क्योंकि मैं दूसरा अतिपरवलय भी हल करना चाहता हूँ। तो यदि ये x अक्ष है और ये y अक्ष है और ये हैं दो अनंत स्पर्शी रेखाएँ, और इन अनंत स्पर्शी रेखाओं तक हमारा अतिपरवलय पहुंचेगा, तो इन दोनों अनंत स्पर्शी रेखाओं की ढाल एक दूसरे के लिए ह्रासमान है। अभी कुछ ही देर में आप देखेंगे कि जो हमारे अतिपरवलय हैं वो कुछ इस तरह से बनेंगे, ऐसे दिखाई देंगे। और जैसे जैसे हम अनंत की तरफ जाएँगे, हम इन रेखाओं के पास और अधिक पास आते जाएँगे। ये कुछ ऐसे दिखाई देने वाले हैं। ये कभी भी इन अनंत स्पर्शी रेखाओं को स्पर्श नहीं करेंगे, परंतु ये इनके बहुत समीप होते जाएँगे। अब या तो हमारे अतिपरवलय खुला होगा बाईं दिशा में या दाईं ओर, या फिर ऊपर या नीचे की ओर। मैं दोहराना चाहूँगा, जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएँगे ये अनंत स्पर्शी रेखाओं के समीप और समीप आते जाएँगे, परंतु इनसे स्पर्श नहीं होगा। ये अनंत समीप हो जाएँगी जब आप अनंत दूरी तक जाएँगे, जब x अनंत रूप से बड़ा हो जाएगा। तो यदि हम समझना चाहें कि क्या होगा जब x बहुत आगे तक चला जाता है। ये x जाता है अनंत तक, ऋणात्मक अनंत तक, धन या ऋण अनंत कुछ अंतर नहीं होता क्योंकि ऋण का वर्ग धन होता है, तो यह संख्या बहुत बड़ी हो जाती है जब आप ऋण या धन अनंत की ओर बढ़ते हैं। जब सीमाएँ पढ़ेंगे तो आपको इसकी और भी जानकारी हो जाएगी, परंतु ये तो समझ में आता है कि यह संख्या बहुत बड़ी हो जाती है जबकि ये अचर है जो नहीं बदलेगा। तो x जब धन या ऋण अनंत तक पहुँचता है ये बहुत और बहुत बड़ा हो जाता है और y लगभग बराबर हो जाएगा। वास्तव में ये संगामी है। ओहो, मैं हमेशा संकेतन भूल जाता हूँ। लगभग मतलब पूरा पूरा तो नहीं, परंतु लगभग बराबर होता है जब x अनंत होता है। तो ये लगभग बराबर होगा जमा या घटा वर्गमूल b वर्ग बटा a का वर्ग x का वर्ग, तो ये बराबर होगा। अब आप वर्गमूल ले सकते हैं, आप इसका तो बीजगणितीय विधि से वर्गमूल नहीं ले सकते, परंतु इसका ले सकते हैं। ये बराबर है धन ऋण b बटा ए एक्स। तो यहाँ से हमें जानकारी मिलती है कि अनंत स्पर्शी रेखा क्या है, जहाँ एक अनंत स्पर्शी की प्रवणता b बटा ए एक्स ये हो सकता है धनात्मक b बटा ए एक्स और दूसरी होगी ऋणात्मक b बटा ए एक्स। तो अभी हमें जानकारी है कि अनंत स्पर्शी क्या हैं। ये दो रेखाएँ जिसमें धनात्मक b बटा ए एक्स एक रेखा है, y बराबर b बटा ए एक्स दूसरी रेखा है। मान लेते हैं ये रेखा, ये वाली अनंत स्पर्शी है, y बराबर धनात्मक b बटा ए एक्स और ह्रासमान ढालीय अनंत स्पर्शी हम कहेंगे y बराबर ऋणात्मक b बटा ए एक्स। तो ये हैं दोनों अनंत स्पर्शी, परंतु अभी हमें यह देखना है कि अतिपरवलय खुलेगा बाईं ओर या दाईं ओर या फिर ऊपर या नीचे। इसे जानने की दो विधियाँ हैं। एक तो है उपसादन, अर्थात अप्रोक्सीमेशन। आप पहुँचते हैं यहाँ जब x अनंत होता है, आप उस संख्या से कुछ कम होते हैं क्योंकि हम उसमें से एक धनात्मक संख्या घटा रहे हैं और फिर उस परिणाम का हम वर्गमूल लेते हैं। अर्थात हम अनंत स्पर्शी की तुलना में हमेशा कुछ कम होते हैं, विशेषता जब हम पहले चतुर्थांश में होते हैं। मैं आपको इसी प्रकार समझाना चाहता हूँ क्योंकि किसी अन्य चतुर्थांश को लेकर आपको समझने में कठिनाई हो सकती है। तो अनंत स्पर्शी से हमेशा हम कुछ कम होते हैं, तो हम यहाँ नीचे से इस ओर बढ़ते हैं और जब आपको पता है कि आप इस अनंत स्पर्शी तक ऐसे पहुँचेंगे और चूँकि यह दाईं दिशा में खुल रहा है तो यह बाईं ओर भी खुलेगा। इसके परीक्षण की दूसरी विधि संभवतः एक आसान विधि है। ये हमारे मूल समीकरण में क्या x और y शून्य के बराबर हो सकते हैं? क्योंकि जब ये दाईं और बाईं ओर खुलता है तो हमें x बराबर शून्य नहीं मिलता, हमें हमेशा y बराबर शून्य मिलता है। देखिए यहाँ और यहाँ, परंतु x शून्य कभी नहीं मिलता और आपके अध्यापक आपको इन बिंदुओं को अंकित करने को कह सकते हैं, तब आपको y का मान शून्य प्रतिस्थापित करना होगा। अब आप यहाँ पर मूल समीकरण देखें या फिर आप यहाँ इस समीकरण को देखें, क्या x कभी शून्य हो सकता है? यदि x शून्य होगा तो ये पूरी संख्या यहाँ पर शून्य हो जाएगी और आपके पास यहाँ बचेगा केवल ऋणात्मक b का वर्ग। यानी आपको लगाना होगा ऋण का चिन्ह इसके पहले जो होगी ऋणात्मक संख्या और फिर होगा इस ऋणात्मक संख्या का वर्गमूल जो होगी काल्पनिक संख्या, अर्थात हम x का मान कभी भी शून्य नहीं ले सकते परंतु y का मान शून्य हो सकता है। आप y को शून्य रखकर इसे हल कर सकते हैं। चलिए यहाँ इसे हल करते हैं। यदि y बराबर शून्य है तो ये होगा शून्य बराबर है वर्गमूल b का वर्ग बटा a का वर्ग घटा b का वर्ग। दोनों पक्षों का वर्ग लेते हैं तो ये होगा b का वर्ग बटा a का वर्ग घटा b का वर्ग बराबर शून्य। ये थोड़ा उलझा हुआ है तो यहाँ ये हो जाएगा b का वर्ग बटा a का वर्ग x का वर्ग बराबर है b का वर्ग। दोनों पक्षों को हम अब b के वर्ग से भाग करेंगे तो यहाँ मिलेगा एक। अब दोनों पक्षों को a के वर्ग से गुणा कर सकते हैं तो मिलेगा x का वर्ग बराबर है a का वर्ग और अंततः x बराबर है ऋण या धन a का वर्गमूल। तो यहाँ है ये बिंदु a कॉमा शून्य और ये बिंदु जो यहाँ पर है ये है ऋणात्मक a कॉमा शून्य। अब हम अपनी दूसरी समस्या को लेते हैं, समय थोड़ा अधिक लग रहा है। तो यहाँ पर जब x पद धनात्मक था, x धनात्मक था, तब हमारा अतिपरवलय खुला था दाईं दिशा में और बाईं दिशा में। और आप अपनी तर्क बुद्धि से संभवतः ये जान सकते हैं कि जब y धनात्मक है, जैसे यहाँ पर है, तो अतिपरवलय खुलेगा ऊपर और नीचे। चलिए इसे भी सिद्ध करके देखते हैं। हमें मिलेगा y का वर्ग बटा b का वर्ग, x वर्ग को दोनों पक्षों में जोड़ते हैं तो ये हो जाएगा बराबर x का वर्ग बटा a का वर्ग जमा एक। दोनों पक्षों को b वर्ग से गुणा करने पर y वर्ग बराबर है b वर्ग बटा a वर्ग x वर्ग जमा b का वर्ग। B के वर्ग का वितरण करना होगा। अब वर्गमूल लेते हैं, यहाँ मैं रंग बदलता हूं तो y बराबर है धन या ऋण वर्गमूल b वर्ग बटा a का वर्ग x का वर्ग जमा b का वर्ग। एक बार फिर से स्थान कम पड़ गया। हम पुनः ये कह सकते हैं कि जब x धनात्मक अथवा ऋणात्मक अनंत को पहुंचता है तो इस समीकरण में इस b का, इस अचर मान का कोई विशेष अर्थ नहीं रह जाता। हमें यहाँ इस संख्या का वर्गमूल लेना होता है जो अनिवार्यता b बटा ए एक्स जमा घटा b बटा ए एक्स है, जमा या घटा b बटा ए एक्स। और एक बार फिर ये वही दो अनंत स्पर्शी हैं जिन्हें यहाँ मैं दोबारा बनाता हूं, ये रेखा और ये रेखा।
परंतु यहाँ हम हमेशा कुछ अधिक होते हैं अनंत स्पर्शी से, इन अनंत स्पर्शियों से कुछ अधिक। तो धनात्मक चतुर्थांश में हमें ज्ञात होता है कि ऊपर हम यहाँ पर हैं और नीचे यहाँ पर। अथवा हम इसे इस प्रकार भी व्यक्त कर सकते हैं कि यहाँ जबकि यह अतिपरवलय ऊर्ध्वाधर है, ऊपर और नीचे की ओर खुलता है, आप देखिए x यहाँ शून्य हो सकता है परंतु y कभी भी शून्य नहीं हो सकता, और ये ठीक भी है। यदि आप यहाँ अपने मूल सूत्र को देखें तो x शून्य के बराबर हो सकता है। X यदि शून्य रखें तो ये शून्य हो जाएगा और y के लिए हल कर सकते हैं, परंतु यदि y शून्य हो गया तो यहाँ होगा ऋणात्मक x वर्ग बटा a वर्ग बराबर एक। अब यहाँ यदि इसे हल करेंगे तो मिलेगा x का वर्ग बराबर ऋण a का वर्ग, और हम काल्पनिक संख्या तो ले नहीं सकते क्योंकि किसी भी संख्या का वर्ग एक ऋण संख्या नहीं हो सकती। तो यह भी एक संकेत है जो बताता है कि यह ऊपर खुलेगा या नीचे खुलेगा, क्योंकि इस उदाहरण में y कभी भी शून्य नहीं हो सकता। शायद अभी आप कुछ भ्रमित हों क्योंकि मैंने a और b का ही प्रयोग किया। अगली वीडियो में अतिपरवलय, दीर्घवृत्त और वृत्त खींचेंगे संख्याओं को लेकर। फिर मिलेंगे।